धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूँ अकरम रईस खान।
धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूँ अकरम रईस खान। कर्नाटक से बड़ी खबर आ रही है। येदियुरप्पा ने भावुक भाषण देकर इमोशनली ड्रामा करते हुए अपना इस्तीफा दे दिया है, क्योंकि जब लगा कि शाम दाम दंड भेद अपनाकर कुछ भी नहीं कर सकते हैं और किसी प्रकार भी बहुमत साबित नहीं कर सकते हैं, तो एक इमोशनली कार्ड खेला, एक विक्टिम कार्ड खेला, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं फलाना हूँ, मैं ढिकाना हूँ, ऐसे करके बोला और फिर अपना इस्तीफा दे दिया। अब वहाँ जेडीएस और कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। मैं इस खबर में आपके सामने रखना चाहता हूँ, बहुत सारे विशेषज्ञ हैं, बहुत सारे टीवी चैनल पे बड़े बड़े पे बैठे हैं, बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, बड़े बड़े अपने अंदाज से, बड़े अपने तरीके से अपनी तमाम चीजें आपके सामने रख रहे हैं। लेकिन मैं रखना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी पन्ना प्रमुख बना देते हैं, शाम दाम दंड भेद की नीति अपनाते हैं, अमित शाह जैसा चाणक्य उनके पास है, मोदी जैसा प्रधानमंत्री उनके पास है जो सत्तर साल तीस साल में लंगड़ी सरकारों का दौर खत्म करते हुए आया। वो लोग हार नहीं मानते हैं, वो लोग हारना नहीं जानते हैं, वो लोग सरकार बनाना जानते हैं। बड़े बड़े धांसू प्रवक्ता उनके पास हैं जो टीवी पर बैठकर खूब बकवास करते नजर आते हैं। बावजूद उसके इतनी बड़ी भारतीय जनता पार्टी, किस राज्य में सरकार चलाने वाली भारतीय जनता पार्टी, केंद्र में ताकतवर सरकार चलाने वाली भारतीय जनता पार्टी ऐसे धराशायी होगी कि उसको इतनी भी हिम्मत नहीं पड़ी कि वो बहुमत तो साबित कराए, क्योंकि किरकिरी होती तो विक्टिम कार्ड खेल दिया। हम कहना ये चाहते हैं इस खबर में, मैं आपके सामने रखना ही चाहता हूं इस खबर में कि आखिर इतनी सारी रणनीति भारतीय जनता पार्टी की किसने धराशायी की, उस रणनीति को धराशायी करने वाले कौन है। और यहां मेरा बहुत स्पष्ट आपसे कहना है और आपको मानना पड़ेगा, तस्लीम करना पड़ेगा मेरी बात को कि दो शख्स, और दोनों शख्स वो मुसलमान हैं, वो मुसलमान नेता हैं दोनों के दोनों, जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी की पूरी नीति रणनीति को धराशायी कर दिया। उनमें से एक का नाम है कांग्रेस के गुलाम नबी आजाद और दूसरे जेडीएस जनता दल सेकुलर के दानिश अली। इन दो मुस्लिम नेताओं ने भारतीय जनता पार्टी की पूरी स्ट्रेटजी को धराशायी कर दिया, धूल चटा दिया। क्या कहें, बहुत कुछ कह सकते हैं, बहुत सारे अल्फाज हैं, लेकिन आपको बताऊंगा कि कैसे धराशायी कर दिया। मैं आपको दिखाना चाहता हूं चौदह मई का वो दिन जब रिजल्ट आना शुरू हुआ और जब तस्वीरें टीवी पर उभरनी शुरू हुई त्रिशंकु विधानसभा की, त्रिशंकु विधानसभा की जब तस्वीरें उभरनी शुरू हुई तो यहीं से इन दोनों मुस्लिम नेताओं ने पूरा ये चक्रव्यूह रचना शुरू किया और यहां से चक्रव्यूह की शुरुआत हुई जिसमें भारतीय जनता पार्टी का हर हथकंडा, शाम दान दंड भेद, ED, CBI, NIA, police, income tax सब धराशायी हो गया। जो हर हथकंडा अपनाना था, सौ करोड़ सब धराशायी हो गए, कोई हथकंडा नहीं चल पाया। खूब दिखाया गया, भोंपू मीडिया का भी हथकंडा नहीं चल पाया। भोंपू मीडिया खूब अपनी दलाली में लगा रहा, खूब अपनी चाटुकारी में लगा रहा, नफरत फैलाने में लगा रहा, तमाम चीजें दिखाने में लगा रहा, हर वक्त ये दिखा रहा, देखो कांग्रेस अपने विधायकों को कैसे बचा बचा के भाग रही है, देखो जेडीएस अपने विधायकों को कैसे कैसे बचा बचा के भाग रही है, ऐसे दिखाता रहा। लेकिन सारी रणनीति धराशायी कर दी।
इस खबर में हम प्रूफ करेंगे आपके सामने, बताएँगे आपको कि गुलाम नबी आजाद और दानिश अली की वो क्या स्ट्रेटेजी थी, क्या वो चक्रव्यूह था जो उन्होंने 14 मई से रचना शुरू किया था और आज तक उसमें भारतीय जनता पार्टी फंसी रही और हार थक के उनके नेता ने, जिसे वो नेता बता रहे थे, कद्दावर नेता बता रहे थे, उसने लड़ने से पहले ही हथियार डाल दिए अपने। तो सुनिए कान खोल के, 14 मई को जब चुनावी नतीजे आने शुरू हुए और त्रिशंकु विधानसभा लगने लगी कि त्रिशंकु विधानसभा है, तो इन दोनों नेताओं ने आपस में संपर्क किया। गुलाम नबी आजाद ने, जो रिपोर्ट है अंदरूनी हमारे सूत्र बताते हैं, गुलाम नबी आजाद ने संपर्क किया सीधे दानिश अली से और दानिश अली से कहा कि देखो ऐसे त्रिशंकु विधानसभा के नतीजे आ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी सौ का आंकड़ा पार कर रही है, हम तुम्हारी पार्टी के नेता को मुख्यमंत्री तस्लीम कर सकते हैं, अगर तुम हमारे साथ आ जाओ हम सांप्रदायिक ताकतों को आगे बढ़ने से रोक सकते हैं, सांप्रदायिक ताकतों का उत्तर कर्नाटक में कब्जा होने से रोक सकते हैं, हमारे साथ आ जाओ। यहां से स्ट्रेटजी बनना शुरू हुई, उन्होंने इस स्ट्रेटजी पे काम करना शुरू किया और इनकी जो रणनीति, इनका तो जो चक्रव्यूह था वो यहां से रचना उसकी चक्रव्यूह की शुरू हुई और चक्रव्यूह की जैसे रचना शुरू हुई, लेकिन बावजूद इसके इनके चक्रव्यूह की रचना रचने के बाद BJP ने, क्योंकि राज्यपाल तो उन्हीं का बैठा है जो आता है नागपुर की यूनिवर्सिटी से, वहां का राज्यपाल बैठा है वैजू भाई वाला, उस राज्यपाल ने भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री को जो बी एस येदियुरप्पा है उसको 9 बजे शपथ दिला दी। शपथ दिला दी, मामला रात को ही लेकर कोर्ट पहुंच गए। अब ये पूरा चक्रव्यूह का हिस्सा था। मामला रात को ही सुप्रीम कोर्ट खुला, सुप्रीम कोर्ट में रात को 3 घंटे बहस हुई, फिर 18 तारीख को अगले दिन बहस हुई, 17 को खैर शपथ दिला दी गई, 18 को बहस हुई राज्यपाल के फैसले पर। आ, ये भी एक स्ट्रेटजी का हिस्सा मानिए, राज्यपाल के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने साफ कह दिया कि हम कोई रोक नहीं लगाएंगे। सही ये होगा कि राज्यपाल ने जिस तरीके से शपथ दिलाई है तो राज्यपाल अब जिन्होंने शपथ ली है वो बहुमत साबित करके दिखाए और 4 तारीख तक का टाइम दे दिया कि 4 तारीख की शाम तक, 19 की 4 की शाम तक आपको बहुमत साबित करना होगा। उससे पहले ही इन्होंने जो प्रोटेम स्पीकर बनाया उसको लेकर फिर से कांग्रेस जो है सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई, क्योंकि कांग्रेस जब सुप्रीम कोर्ट पहले मामले में पहुंची थी तब भी कांग्रेस ने कहा था कि हम चाहते हैं पूरे मामले की वीडियोग्राफी हो, तभी पारदर्शिता आएगी, नहीं तो अंदर किसी तरीके से शाम दाम दंड भेद का हथकंडा अपना कर किसी भी तरीके से भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने की कोशिश कर सकती है। लेकिन हुआ यही, कांग्रेस की स्ट्रेटेजी काम आई। वो गई तो थी प्रोटेम स्पीकर के लिए, लेकिन वहां से एक गाइडलाइन जारी हो गई सुप्रीम कोर्ट की, और वही इस केस की सबसे बड़ी, इस पूरे मामले की सबसे बड़ी कर्णधार बनी कांग्रेस के लिए, जेडीएस के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि लाइव स्ट्रीमिंग होगी, पूरे के पूरे मामले के लाइव टेलीकास्ट किया जाएगा, तमाम रीजनल चैनल जो हैं वो लाइव टेलीकास्ट करेंगे विधानसभा के अंदर का कब क्या हो रहा है विधानसभा में। यहीं से इशारे साम दाम दंड भेद अपनाने वाली भारतीय जनता पार्टी धराशायी होगी, क्योंकि जब कैमरे के सामने पूरे देश के सामने नंगा होगी तो कैसे बच पाएगी, कैसे बच पाएगी, किस तरीके से कह पाएगी कि हम जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं भ्रष्टाचार के मामले में, हम जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं इसके मामले में, उसके मामले में, कैसे बच पाएगी। तो कुल मिलाकर ये कि जो चक्रव्यूह की रचना शुरू की थी गुलाम नबी आजाद और दानिश अली ने, वो अभी तक कामयाब होती दिखाई दे रही है और सरकार बनती जा रही है जेडीएस और कांग्रेस की। एक चीज आपसे और बता दूं, चाहता तो था कि अलग से खबर करूँ। एक चीज आपसे और बता दूँ, इसके नतीजे का असर बहुत दूर तक दिखाई देने वाला है। जिस तरीके से विपक्षी लोग एक साथ जुड़े और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के हर हथकंडे को धराशायी कर दिया, इसका असर बहुत दूर तक दिखाई देने वाला है। इसी सवाल के साथ आपको छोड़े जा रहा हूं, क्या आप मेरे इस सवाल से सहमत हैं कि क्या ये असर बहुत दूर तक दिखाई देने वाला है? तो आप कमेंट्स के रूप में अपनी राय दीजिएगा। खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। ऐसे ही फिर किसी सुलगते हुए मुद्दे के साथ मैं आपके सामने हूंगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाजत।